हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है Rajasthan Academy पे। जैसे आपको पता है, हम लोग रिलेटेड वीडियोस बनाते हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग doctor Bhimrao Ambedkar law university की जो वीडियो सीरीज चल रही है लास्ट ईयर पेपर की, उसी के नेक्स्ट पेपर के बारे में बात करने वाले हैं। ये पेपर है पाँच number contract act. Contract act में ये फर्स्ट पेपर है Contact एक्ट का। यदि आपने इससे पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप playlist में जाके वो वीडियो देख सकते हैं। इसी के साथ डिस्क्रिप्शन में हमने इससे भी लास्ट ईयर 2021 के पेपर अपलोड कर रखे हैं, आप वो भी चेक कर सकते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन है, समस्त संविदाएं करार होती है परंतु समस्त करार संविदाएं नहीं होते हैं, स्पष्ट कीजिए। इसमें आपको पहले संविदा की डेफिनेशन देनी है, फिर उसके बाद में करार की डेफिनेशन देनी है, फिर आपको बताना है कि समस्त संविदाएं करार कैसे होती है, और फिर आपको बताना है कि समस्त करार संविदा कैसे नहीं होते हैं। फिर लास्ट में आपको निष्कर्ष लिखना है। जैसे आपको पता ही होगा, हमने एक अलग से वीडियो बना रखा है जिसमें बताया हुआ है कि किस प्रकार आंसर लिखना चाहिए। उस प्रकार आप आंसर लिखते हैं तो आपको मैक्सिमम नंबर मिल पाते हैं। काफ़ी स्टूडेंट्स के पेपर अच्छे होते हैं, वो आंसर लिख के आते हैं, उनको याद भी होता है, पर उतने अच्छे नंबर नहीं आते हैं। उसका रीज़न यही होता है कि जो आंसर जिन स्टेप्स में लिखना होता है उन स्टेप्स में उन्होंने नहीं लिखा होता है। तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके वो आप स्टेप्स देख सकते हैं कि किस प्रकार हमें आंसर लिखना चाहिए। चलो सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं। संविदा करने के लिए कौन-कौन सक्षम है? भारतीय भारत में अवयस्क के करारों से संबंधित विधियों की विवेचना कीजिए। आंग्ल विधि के विधि के निर्णीत वादों की सहायता से इसे स्पष्ट कीजिए। अब आप इसमें पहले बताओगे संविदा करने के लिए कौन-कौन सक्षम है, फिर कौन सक्षम नहीं है, उनमें अवयस्क व्यक्ति है उसका अपने भारत में क्या मतलब दिया हुआ है कि वो फ़ायदे के लिए कर सकता है, बट कोई लॉस के लिए उसे बाध्य नहीं किया जा सकता। वो सब जो कंडीशंस है वो सब आपको बतानी है। इसमें आपको आंग्ल विधि के जो निर्णीत वाद है वो भी साथ में बताने हैं। तीसरा क्वेश्चन है, व्यापार अवरोध करार शून्य होते हैं, अपवादों की सहायता से स्पष्ट कीजिए। अब व्यापार में अवरोध डालने वाले करार शून्य होते हैं, इस बात को स्पष्ट करना है उदाहरण देते हुए, केस लॉज देते हुए, और इसके जो जो अपवाद है वो भी बताने हैं कि किन अपवादों के तहत जब कोई मतलब व्यवधान डालता है तो वो सही होता है, वो शून्य नहीं होता है, वो चीज़ भी आपको बतानी है इस क्वेश्चन में।
किन परिस्थितियों में एक संविदा को पूरा करना असंभव हो जाता है, विवेचना कीजिए। कौन कौन सी स्थितियां हैं जिनमें संविदा पूर्ण नहीं हो सकती है और न ही न्यायालय उन्हें पूर्ण करवा सकता है, वो सब चीज़ें आपको इसमें बतानी है उदाहरण के साथ में। एक दो केस लॉस याद है तो और भी अच्छा है, उससे आपके नंबर और भी अच्छे बन जाएंगे। पांचवा क्वेश्चन है, संविदा भंग होने पर पीड़ित पक्षकार को उपलब्ध विभिन्न उपचारों का विवेचना कीजिए, वर्णन कीजिए। संविदा भंग हो जाती है तब एक पीड़ित पक्षकार को कौन कौन से उपाय प्राप्त है, कौन कौन से लाभ प्राप्त है, कौन कौन से उपचार प्राप्त है, वो सब आपको बताने रहेंगे इसमें। अब छठा क्वेश्चन है, वो वही क्वेश्चन है टिप्पणी वाला। इसमें आपको चार ऑप्शन है, उनमें से दो में आपको टिप्पणी करनी है जो भी आपको आता है उसके ऊपर। ऑप्शन ए के ऊपर है मानक रूपी संविदाएं, इसमें बताना है कि मानक रूपी संविदाएं कौन सी होती है। ऑप्शन दो है विधि विरुद्ध उद्देश्य और प्रतिफल। विधि विरुद्ध उद्देश्य कौन से होते हैं और प्रतिफल कौन सा होता है वो बताना है आपको। बाजी करार, बाजी करार कौन कौन से होते हैं, क्या प्रकृति होती है, विधिक स्थिति क्या होती है, वो सब आपको बताना रहेगा इसमें। चौथा है विधिनिष्ठ अनुतोष अधिनियम के अंतर्गत व्यादेश। आपको व्यादेश एक्सप्लेन करना है, व्यादेश के टाइप एक्सप्लेन करना है और सब चीज़ बतानी है व्यादेश के बारे में। इस प्रकार हमने पूरा पेपर देखा। अब आपको इससे रिलेटेड कोई और भी जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इसी के साथ जो doctor Bhimrao Ambedkar law university की है उसकी लेटेस्ट अपडेट के लिए आप हमें Instagram पे, Telegram पे और व्हाट्सएप पे ग्रुप में जुड़ सकते हैं और हमें फॉलो कर सकते हैं। अभी तक आपने चैनल Subscribe नहीं किया तो चैनल Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। इसी के साथ आपका कोई भी क्वेश्चन या डाउट हो जो कि alu university के बारे में हो तो आप हमें पूछ सकते हैं, हम आपका जल्द से जल्द रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। Thank you for watching.